Hello students, we are reading lesson 21 like father like daughter. So let's start from page number 195. Look at the next page. Is Saroja standing in front of a mirror? इसी पेज में है ये पिक तो ठीक है ये पिक आप देख सकते हैं यहाँ पर Is Saroja standing in front of a mirror? No, this is her twin. Did you get confused? Their mother's brother, Mama, also gets confused when he sees them together. At times, Saroja gets scolded for mischief done by Suvasini. Sometimes Suvasini tricks her mama and say, Suvasini has gone out. इस पिक को देखें, है ना? क्या सरोजा मिरर के सामने खड़ी है? मिरर मीन्स होता है आईना तो जी नहीं। उसके सामने मिरर नहीं, उसकी ट्विन मीन्स होता है जुड़वा, ठीक है? जुड़वा है। तो कंफ्यूज हो गए ना? जब कभी भी वे दोनों मिलती तो उनके मामा भी, है ना? मदर्स ब्रदर मामा भी गड़बड़ा जाते थे कंफ्यूज हो जाते थे। कभी सरोजा को स्कॉल्डेड मीन्स होता है डांट पड़ना, है ना? डांट। सरोजा, कभी सरोजा को डांट पड़ जाती सुवासिनी की शैतानी की वजह से। और कभी सुवासिनी खुद अपने मामा को कहती कि सुवासिनी बाहर गई है। तो ट्विन होने का ये फ़ायदा था। But now mama has learned a trick. He says sing a song in Marathi. Why this funny trick? Read about them and you will understand. The sisters were just two weeks old when Saroja's father's brother's wife, when Saroja's father's brother wife, Chachi, adopted her and took her to Pune. Everyone in Chachi's house is very fond of music. Mornings begin with music in the house. Saroja knows many songs in both the languages, Tamil and Marathi. At home, everyone speaks Tamil and at school, most of the children speak in Marathi. Suvasini stays with her father in Chennai. Her father is a karate coach. Since she was three, Suvasini started doing karate with the other children. On holidays, both father and daughter start practicing in the morning. Saroja and Suvasini look alike but also but are also quite different. Do you know? Do you now know why Mama has his way of finding out who is who?
तो अब आजकल उनके मामा समझ लेते हैं और कहते हैं, मराठी में गाकर दिखाओ। यह क्या तरीका हुआ? उनके बारे में पढ़ो तो समझ जाओगे यहाँ नीचे दी हुई स्टोरी, ठीक है? तो दोनों बहनें दो हफ़्ते की ही थीं जब सरोजा की चाची ने उसको गोद ले लिया था, ठीक है? और अपने साथ पुणे ले गई। सरोजा पुणे आ गई, है ना? चाची के घर में सभी को म्यूज़िक का बहुत शौक है। सुबह की शुरुआत, बिगिनिंग ऑफ़ मॉर्निंग, है ना, ही म्यूज़िक से होती है। सरोजा को बहुत से सॉन्ग्स और बहुत से सॉन्ग्स आते हैं, ठीक है? और दोनों लैंग्वेजेस में, मराठी और तमिल दोनों में। उसके घर पर सब लोग तमिल बोलते हैं और स्कूल में ज़्यादातर बच्चे मराठी बोलते हैं। और सुवासिनी जो थी वो चेन्नई में अपने पिता के साथ रहती थी, ठीक है? सरोजा तमिल भी जानती थी, पर वो अपनी चाची के यहाँ पुणे में आ गई तो वो मराठी भी जानने लगी, ठीक है? और सुवासिनी शुरू से चेन्नई में अपने पापा के साथ रहती है। उनके पिता कराटे के कोच हैं। तो तीन साल की उम्र में ही सुवासिनी बाकी बच्चों के साथ कराटे करने लगी और हॉलीडेज के दिन दोनों फादर और डॉटर सुबह से ही प्रैक्टिस करने लग जाते हैं। देखने में दोनों सिस्टर एक जैसी हैं, पर उनकी पहचान फिर भी काफ़ी अलग है। अब तो आप समझ गए होंगे कि उनके मामा ने उनकी पहचान का तरीका कैसे ढूंढा, है ना? सुवासिनी को मराठी नहीं आती थी क्योंकि वो पापा के साथ चेन्नई में रहती थी, तो वो तमिल बस जानती थी और सरोजा तमिल और मराठी दोनों लैंग्वेजेस जानती थी। इसलिए जब भी मामा सुवासिनी के सामने आते तो उसको बोलते कि आप मराठी बोलकर दिखाओ, तो उसको नहीं आती थी, तो मामा आसानी से उन्हें पहचान जाते थे, ठीक है? तो यहाँ कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, देखें, इसके आंसर्स आप फाइंड करेंगे और कल मैं इसके आंसर फिर आप लोगों को बताऊँगी, ठीक है?